नमस्कार, Darsh News में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। बिहार में चार सीटों पर उपचुनाव के परिणाम में NDA को बम्पर जीत मिली है। सभी चार सीटों पर NDA के उम्मीदवारों को सफलता मिली है। 100 प्रतिशत स्ट्राइक रेट के साथ NDA गदगद है। इससे गठबंधन में शामिल सभी घटक दलों में उत्साह बढ़ गया है। इसी क्रम में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर केंद्रीय मंत्री और सांसद chirag paswan की पार्टी मिशन 2025 की तैयारी में जुट गई है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास ने चुनाव के कार्यक्रमों को लेकर संगठन का विस्तार शुरू कर दिया है। सबसे बड़ी बात है कि सारे कार्यभार की पूरी जिम्मेदारी chirag paswan ने अपने बहनोई और जमुई के सांसद अरुण भारती को दी है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan के निर्देश पर पार्टी के राष्ट्रीय प्रधान महासचिव अब्दुल खालिक ने आगामी चुनाव तैयारियों को ध्यान में रखते हुए पार्टी के नेताओं को महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपी है। ये सभी संगठन की देखरेख करेंगे और चुनावी कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार करेंगे। अब ये जानते हैं कि आखिर किसे और क्या जिम्मेदारी दी गई है। तो बता दें कि बीते रविवार को पार्टी के राष्ट्रीय प्रधान महासचिव अब्दुल खालिक ने संगठन में चुनावी कार्यक्रम की तैयारी करने वालों की लिस्ट तैयार की है। अरुण भारती को संगठन एवं चुनाव का मुख्य प्रभारी बनाया गया है। वहीं खगड़िया के सांसद राजेश वर्मा को चुनाव का सह प्रभारी बनाया गया है। इसके अलावा प्रदेश प्रवक्ता कुमार सौरभ सिंह को संगठन का सह प्रभारी, राष्ट्रीय प्रवक्ता धीरेन्द्र कुमार मुन्ना को मीडिया प्रभारी, राष्ट्रीय सचिव अरविंद सिंह एवं डॉक्टर अभिषेक सिंह को संगठन समन्वयक, परशुराम पासवान, वेद प्रकाश पांडे को कार्यक्रम समन्वयक और मोहम्मद सलीम साहिल को समन्वयक कार्यालय की जिम्मेदारी दी गई है। झारखंड विधानसभा चुनाव में भी chirag paswan ने सारी जिम्मेदारी अपने बहनोई और जमुई सांसद अरुण भारती को दी थी। NDA से उन्हें एक सीट चतरा मिली थी। उस सीट पर पार्टी के प्रत्याशी की जीत भी हुई। तो वहीं अब chirag paswan ने बिहार में भी ज्यादा से ज्यादा सीट जीतने के लिए अरुण भारती को आगे बढ़ाया है।
अब निश्चित तौर पर जो चुनाव में सीटों का तालमेल होगा उसकी बड़ी जिम्मेदारी अरुण भारती को होगी। तो कुल मिलाकर 2025 के बिहार विधानसभा चुनाव के लिए पार्टी ने अब आगे की रणनीति को लेकर तैयारी शुरू कर दी है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।